आज हम बनाएंगे अम्रसरी छोले जो कि बहुत इस्वादिस्ट बनते हैं तो ये कैसे बनाए जाते हैं तो चलिए आज हम बनाते हैं आप मेरे चैनल पे फर्स टाइम आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए बनाते हैं तो ये मैंने 200 ग्राम छोले लिये हैं जो रात को मैंने भिगो दिये थे देखे किसे अच्छे फूल गए हैं और अब हम इसको एक कूकर में डालेंगे अब हम इसमें पानी डालेंगे पानी हम इतना डालेंगे कि यह डूब के और थोड़ा ज़्यादा और डले ताकि क्योंकि हम और पानी यूज में नहीं लेंगे इसी पानी को हम बाद में यहीं कम पड़ता है तो हम इसको ही यूज में लेंगे तो हम थोड़ा सा पानी जादा ही लेंगे तो यह पानी हमने डाल दिया है इसके बाद हम लेंगे एक कपड़ा साफ सुत्रा सा उसमें मैंने लिया है एक तेज पत्ता और यह दो इलाइची छोटी इलाइची और चार-पांच शेक लॉंग ले रही हूं में यह और मैं साथा कालीमिश यह कालीमिश लिए है मैंने आप इसके बाद मैं डालूंगी चाई की पति तो यह एक चमच चाई की पति और आधी और तो यह लेंड़ चमच हम ने चाई की पति डालोगी जाल दी है यह चुंकि बड़ी थी तोड़ी इसलिए नहीं तो दो चम नाश्टों होनी चाहिए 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 पती से चोले का कलर बहुत अच्छा आता है इसको पॉटली को हम बहुत अच्छे से बादेंगे यह खुलनी नहीं चाहिए और इन मसालों का फ्लेवर बहुत इसको बहुत टाइटली बादना पड़ता है इसको हमने बाद दिया इसको हम डाल दिया इसके बाद हम डालेंगे इसमें एक छोटा कटा प्यास इसमें मिक्स कर देंगे एक छोटी हरी मिर्श चोटी-चोटी कटीवी इसको हम डाल देंगे इसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर आदा छोटी चमच नमक क्योंकि नमक हम अभी कम डालेंगे क्योंकि हम बाद में भी डालना होते है इसलिए अभी हम इतने डालेंगे अब हम इसको उकर को बन कर देंगे और इसमें हम सीटी लगाएंगे तो इस सीटी लगा लेते हैं हम। यह सीठी लगा लेता हैं, जिसको खोल लेते हैं कि हमारे छोड़े हsti हैं कि नहीं हुए तो इनको हम दबायके देखते हैं तो हमारे UH हो चुके हैं, अब यह यह पोटली अब हम निकाल देंगे कि इसको हम हटा देंगे इसमें से अब हम इसका मसाला तयार करेंगे इसमें हमने दो छोटे प्याज काटे छोटा छोटा कट किया है 25 ग्राम करीबन हमने ये मखन लिया है आदा इंच छोटा कटा जूलियन कट अदरक लिया है दो हरीमेश छोटी वैली जूलियन कट किया है यह आदा धाी आदा कटोरी धाई लिया है और इसमे दो छोटी हरी मिर्च, चार केली लसुनकी और दो टमाटर आपे इसमें पीस लिया है अब हम ये मसाला लेंगे इसमें धनिया पाउडर 2 चमच, एक चूटी चमच, मिर्ची आदियरव कicos ये और ये बुना जीरा, पिसावा कि एक चोटा चमच आदा चोटा चमच हमने गर्म मसाला और एक चोटा चमच हमने एक अनारदान लिया यादि आपके पास अनारदाना नहीं हो तो आप जूर ले सकते हैं तो अब हम इन सारे मसालों को इस धही में मिक्स कर देंगे और इसको हम मिक्स करने के बाद हमें इसको 15 मिनट तक के लिए रख देंगे अब हम मसाला बना लेते तो इसमें हमने तेल डाल लिया है दो बड़े चमच तेल डाल लिया हमने इसके अंदर उसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर जीरा, एक चमच, उसके बाद हम डालेंगे इसमें हींग, चोटा चमच, उसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर, यह प्याज, इसको हम ब्राउन होने तक भूनेंगे, प्याज को, पूरा ब्राउन होने तक हम इसको भूनेंगे, मीडियम फ्लेम पे बूनेंगे फ्लेम मीडियम ही रखें आप देखिए ब्राउन हो गया हमारे प्याज इसके बाद हम ये टमाटर जो पिसावा है वो डाल देंगे इसको हम बहुत अच्छे से जब तक इसका ओईल अलग नहीं हो जाता है तब तक हम इसको बूनेंगे ये देखिए इसका ओयल अलग हो चुका है ये पूरा भून चुका है अब इसके अंदर हम जो धाई में मिक्स्स कियावा मासाला था था हम इसमें डाल देंगे तो हम भूनेंगे जब तक कि और सेपरेट नहीं हो जाता है तब तक हम भूनेंगे तो देखें इसको भी जब कहते हैं कि जाली पड़ जाए जब तक बूनने चOWN भून ना चाहिए तो यह मसाले में जाली पड़ चुक्त है है और यह हमारा भून चुका है अब हम इसके अंदर छोले डालेंगे और छोलो वाला पानी भी हम इसमें डाल देंगे इसको अच्छे से हिला लेते हैं अब हम इसको थोड़ा सा मैश कर देंगे छोलों को अच्छे से मैश कर देंगे ताकि उनकी अच्छे से ग्रेवी हो जाती है इसलिए मैश करना बहुत जरूरी होती है तो इसको अच्छे से मैश करने के बाद 15-20 मिनट तक हम इसको मेडियम फ्लेम पे रखेंगे यह देखिए 15-20 मिनट हो चुके है हमारे और इसका कलर देखिए लिए चेंज हो गया है तो हमारे छोले बनने के लिए तयार हैं मगर अभी हम इसमें नमग रैट करेंगे वह आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा भी लेते हैं इसके बाद हम डालेंगे जो अद्रक का टीवी थी उसको डालेंगे उसके बाद मिर्ची हम डालेंगे इसके अंदर और उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे वह मखन जो हमने लिया था 25 ग्राम यह मक्षन भी हम इसमें आड़ कर देते हैं अब इसको हम और 10-15 मिनट और पकाएंगे इसमें हम कसूरी मेती और डाल देते हैं उसके बाद हम इसको 15 मिनट और मीडम फ्लेम पे रखेंगे यह हमारे 15 मिनट हो चुके हैं अब इसमें हम एक लास्ट जो है तड़का जो हमें लगाना है अब हम इसको इसमें तड़का लगाएंगे यह हमने देशी की पहले से गरम करके रखा है इसके अंदर हम कश्मीरी लाल मेच एक छोटा चमच हमने डाला है इसके अंदर खाला का ऐसी तरीके से हम डाला देंगे तृसिस का कलर बहुत सुंदर आएगा अच्छा आएगा तो यह हमारे चोर। बिलकुल तभियार है यह है अबरासरी चोले आप इस तरीके से बनाई है आप और आपको कैसे लगी है इसके लिए कमेंट कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मायर चैनल को फिर मिलते हैं हम नई रसिपी के साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई